हाय एवरीवन, मेरा नाम है हर्ष और ये हमारा पाइथन का लेक्चर नंबर सेवन है। इसमें हम सीखेंगे कि Tuples क्या होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं Tuples. Tuples बेसिकली हमारा लिस्ट की तरह ही होता है। जैसे हमारा लिस्ट एक सीक्वेंस में चलता था, उसी तरीके से हमारा जो Tuples है वो भी एक सीक्वेंस में चलता है। तो बात आती है कि लिस्ट और Tuples में तो डिफरेंस क्या है। इन दोनों में सिर्फ एक डिफरेंस है, जो हमारा Tuples होता है वो इम्यूटेबल होता है। जैसे हम लिस्ट में लिखने के बाद उसमें कुछ भी अपेंड या फिर इंसर्ट कर सकते थे, Tuples में ऐसा नहीं होता। Tuples हमारा फिक्स होता है। इसमें हमने जो एक बार डिफाइन कर दी, जो एलिमेंट्स जो वैल्यूज़ को डिफाइन कर दिया वो फिक्स हो गए, अब उनको हम चेंज नहीं कर सकते। तो देखते हैं कि Tuples को हम क्रिएट कैसे करते हैं। जैसे हम लिस्ट को क्रिएट करने के लिए उसको बिग ब्रैकेट या फिर स्क्वायर ब्रैकेट में लिखते थे, उसी तरीके से अगर हमको Tuples को क्रिएट करना है तो हमको उसको पैरेंथेसिस में लिखना पड़ेगा। पैरेंथेसिस मतलब सिंपल आप इसको समझ सकते हैं स्मॉल ब्रैकेट। हम लोग इसको स्मॉल ब्रैकेट बोलेंगे इस वीडियो में। तो हम उसको स्मॉल ब्रैकेट में लिख देंगे। और सिंपल हम जैसे लिस्ट में जो है अपने एलिमेंट्स को सेपरेट करते थे कॉमास से, और इसमें भी स्मॉल ब्रैकेट में भी हम कॉमा लगा के अपने एलिमेंट्स को सेपरेट करेंगे। तो देख लेते हैं यहाँ पे क्या लिखा गया है, a tuple is created by placing all the item elements inside a parenthesis separated by commas. The parenthesis are optional, however it is a good practice to use them. इसमें हमको बताया गया है कि टपल को हमको अगर क्रिएट करना है, हमको उसको स्मॉल ब्रैकेट में लिखना है और उसके हर एलिमेंट्स को जो है सेपरेट करना है कॉमा से। और हम चाहें तो पैरेंथेसिस को हटा भी सकते हैं, ये ऑप्शनल है, लेकिन पैरेंथेसिस का यूज़ करना अच्छा होता है, ये हमको आसानी से बता देता है। और जो दूसरा अगर कोई हमारा कोड देखेगा तो वो आसानी से समझ सकता है कि हमने यहाँ पे Tuples का यूज़ किया है। तो हम आगे चलते हैं। आगे यहाँ पे लिखा गया है Tuples आर इम्यूटेबल। इसका मतलब Tuples जो है कभी भी चेंज नहीं हो सकते और हम इसमें चाहें तो कोई एलिमेंट्स बाहर से ले जाके जो है नहीं इंसर्ट कर सकते। इसमें हमने जो एक बार एलिमेंट्स जितने डाल के फिक्स कर दिए वो फिक्स हो गया। अगर हम दोबारा जो है उसमें दूसरे एलिमेंट्स डालने की कोशिश करेंगे तो हमारा एक दूसरा टपल बन जाएगा, लेकिन वो जो पहला वाला टपल है वो कहीं मेमोरी में जाके सेव रहेगा। तो हम इसके एग्जांपल्स देख लेते हैं। सिंपल हम अपने Tuples का नाम ले रख लेंगे my underscore tuple equal to small bracket. इसमें हम जो है इंटीजर चाहे तो इंटीजर रख सकते हैं, स्ट्रिंग चाहें या फिर फ्लोट वैल्यू चाहें, जो चाहें वो रख सकते हैं। तो बेसिकली हमारा लिस्ट और टपल बिल्कुल एक जैसा होता है, बस इसमें सिर्फ एक या फिर दो डिफरेंस हम कर सकते हैं। पहला डिफरेंस होता है कि लिस्ट में हम जो है कुछ भी इंसर्ट कर सकते थे और Tuples में नहीं कर सकते, और दूसरा उसको हम स्क्वायर ब्रैकेट में लिखते थे, इसको हम पैरेंथेसिस में रखते हैं। तो कुछ हम एग्जांपल्स करके देख लेते हैं जिससे हमको और क्लियर हो जाए कि लिस्ट और Tuples क्या होते हैं और इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है। तो पहले हम एक अपना लिस्ट क्रिएट करते हैं। लिस्ट क्रिएट करने के लिए हमको स्क्वायर ब्रैकेट में जो है जो चाहे वो हम लोग लिख सकते हैं, जैसे हम जानते थे थ्री, इसको हम इंटर कर दिए। अब हम यहाँ पे ए, अब देखिए हमारे पास एक लिस्ट आ चुका है वन टू थ्री। अब लिस्ट क्या होता है, हमारा म्यूटेबल हो सकता है, मतलब हम इसमें कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं। तो जैसे मैं चाहता हूँ कि हमारा ये जीरो पोजीशन पे वन है, मैं चाहता हूँ यहाँ पे जो है मैं फाइव जो है इंसर्ट कर दूँ, तो सिंपल मुझको क्या करना पड़ेगा, ए और यहाँ पे जिस पोजीशन पे मैं चेंज करना चाहता हूँ उस पोजीशन का नाम, और यहाँ पे इक्वल टू करके जो मैं भी इंसर्ट करना चाहता हूँ फाइव करना चाहता हूँ, इंटर कर दिया। अब मैं ई को रन करूँगा तो देख सकते हैं आप वन की जगह पे यहाँ पे फाइव आ गया। अब मैं एक जो है लिस्ट बना के आपको दिखाता हूँ। तो मैं एक लिस्ट ले लेता हूँ, उसका नाम मैं बी रख देता हूँ इक्वल टू, और लिस्ट को हमको स्मॉल ब्रैकेट में रखना है और इसको भी हमको सेपरेट करना है कॉमा से, जैसे मैं आपको बताया था। अब यहाँ पे मैं इंटर किया। अब मैं चाहता हूँ ये जो हमारा वन है इसको मैं रिप्लेस करके यहाँ पे फाइव रख दूँ। तो सिंपल वो तो सिंपल वो स्टेप हम फॉलो करते हैं। जीरो जीरो पोजीशन पे है और उसको हम क्या रखना चाहते हैं, फाइव इंटर। देखिए यहाँ पे हमको एरर मिल गया। एरर में क्या मिला, object does not support item assignment. जो tuples होता है हमारा वो इस तरीके के जो है असाइनमेंट्स को सपोर्ट नहीं करता, और इससे हमको पता चलता है कि हमारा जो tuples होता है वो इम्यूटेबल होता है। तो अभी मैंने जैसे आपको बताया कि जो मैं ये सबको इस स्मॉल ब्रैकेट में लिख रहा हूँ इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं चाहूँ तो उसको छोड़ भी सकता हूँ सिंपल। और मैं अगर यहाँ पे बी को प्रिंट करूँ फिर भी मुझको देखिए यहाँ पे ब्रैकेट के साथ मेरे tuples मिल रहे हैं। लेकिन हमको लिस्ट में जो है अपने स्क्वायर ब्रैकेट्स को लगाना है। अगर हम अपने लिस्ट में अगर सोचेंगे कि इसमें भी स्क्वायर ब्रैकेट ना लगाए तो सिंपल जो है हमारा लिस्ट की तरह काम करेगा तो नहीं करेगा। तो ये हमारा जो लिस्ट है तब tuples की तरह जो है ट्रीट होने लगेगा। B equal to bracket, bracket में वन कॉमा टू सिंपल। अब देखिए, अब मैं यहाँ पे अगर अपना बी प्रिंट करूँ तो मुझको यहाँ पे वन और टू लिस्ट में मिल चुका है। तो इस तरीके से हम अपने tuples में सिर्फ और सिर्फ दो वैल्यू को भी डाल सकते हैं। तो अब हम tuples में सीखने वाले हैं कि अगर हमारे पास सिर्फ एक एलिमेंट है और मैं उसको tuples में कन्वर्ट करना चाहता हूँ तो मैं उसको कैसे जो है कन्वर्ट करूँगा। तो b equal to square bracket और इसके अंदर मैं जो है इसको मैं स्क्वायर ब्रैकेट में कर देता हूँ। देखिए मेरे पास सिर्फ एक एलिमेंट है और वो एलिमेंट है हमारे पास फोर, जैसे हम ले लेते हैं फोर। अब मैं बी को प्रिंट करूँगा तो क्या ये हमारा टपल से नहीं है? अगर हमारा वो tuples होगा तो जब भी हम उसको प्रिंट करेंगे वो हमेशा हमको स्मॉल ब्रैकेट में मिलेगा। तो अब हम इसको जो है tuples में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, इसके लिए हमको सिंपल क्या करना है, फोर और इसके बाद कॉमा लगा देना है। तो यहाँ पे मैं बी के आगे इक्वल लगाना जो है भूल गया था, इसलिए हमारा यहाँ पे एरर आ गया। तो अब हम यहाँ पे इक्वल लगा देंगे फोर और यहाँ पे सिंपल कॉमा लगा देंगे। अब अगर मैं इसको रन करूँ बी तो देखिए ये हमारा tuples आ चुका है। अगर हमको एक एलिमेंट टपल में क्रिएट करना है तो हमको उस एलिमेंट्स के बाद वहाँ पे कॉमा लगाना नहीं भूलना है। तो जैसे अब हम एक tuples ले लेते हैं वन टू थ्री फोर, और मैं चाहता हूँ कि इसमें जो मेरा सेकंड पोजीशन पे है जीरो वन टू, ये जो थ्री है मैं इसको बाहर निकालना चाहता हूँ। तो पहले मैं देखूंगा इंडेक्सिंग करके इसका पोजीशन क्या है। इसका जो है zero one two second position है। मैं सिंपल यहाँ पे बी लिखूंगा और यहाँ पे टू लिखूंगा और इसको रन कर दूंगा। देखिए मेरा यहाँ पे थ्री बाहर आ चुका है। तो आगे आता है हमारा टपल ऑपरेशंस। टपल ऑपरेशंस बिल्कुल जो है इसमें तीन है, पॉजिटिव एंड नेगेटिव इंडेक्सिंग बिल्कुल लिस्ट की तरह, स्लाइसिंग ये भी बिल्कुल लिस्ट की तरह, और यहाँ पे तीसरा आता है इटरेटिंग थ्रू अ tuples, ये भी बिल्कुल लिस्ट की तरह है। अब हम पहला देखते हैं कि पॉजिटिव और निगेटिव इंडेक्सिंग क्या होता है? जैसे मैं यहाँ पे सब्सक्राइब लिख दिया हूँ। अब सब्सक्राइब में देखिए मेरे पास कितने एलिमेंट, पॉजिटिव इंडेक्सिंग मतलब वो आगे से स्टार्ट होगा और पीछे की तरफ चलेगा, और पॉजिटिव इंडेक्सिंग हमेशा जीरो के साथ स्टार्ट होता है, zero one two three four five six seven eight, यहाँ पे हमारे पास एट है। और यहाँ पे अगर हम निगेटिव इंडेक्सिंग करेंगे वो हमेशा पीछे से स्टार्ट होगा और आगे की तरफ जाएगा, और निगेटिव इंडेक्सिंग हमेशा माइनस वन से स्टार्ट होगा। तो ये रहा हमारा पॉजिटिव इंडेक्सिंग, ये रहा हमारा निगेटिव इंडेक्सिंग, सिंपल। अब दूसरा आता है हमारा स्लाइसिंग और तीसरा आता है इटरेटिंग थ्रू अ टपल। इसको हम अपने आइडल पे चल के देखते हैं कि ये कैसे वर्क करता है। अब हम यहाँ पे देखने वाले हैं स्लाइसिंग। स्लाइसिंग का मतलब होता है कि कुछ ढेर सारे एलिमेंट्स या फिर कुछ ग्रुप ऑफ एलिमेंट्स को हम एक साथ बाहर निकालना चाहते हैं। तो जैसे यहाँ पे बात हो गई, मैं वन टू थ्री इन तीनों को एक साथ निकालना चाहता हूँ। तो देखिए ये भी बिल्कुल लिस्ट की तरह होता है, जैसे मैंने लिस्ट में सीखा था कि हमको पहले एक रेंज जो है डिफाइन करना पड़ता है, इसको स्क्वायर ब्रैकेट में लिखेंगे तो हमको कहाँ से निकालना है, ज़ीरो से ना। तो पहले मैं यहाँ पे ज़ीरो लिखूँगा, फिर यहाँ पे मुझको ये लगाना है कॉलम, फिर यहाँ पे ज़ीरो वन टू। लेकिन अगर मैं यहाँ थ्री तक निकालना चाहता हूँ तो मैं फोर टाइप करूँगा। क्यों? क्योंकि मुझे जो है हमेशा जो ये आगे वाला नंबर होता है ये तो इंक्लूडेड होता है, लेकिन ये जो पीछे वाला नंबर होता है ये एक्सक्लूडेड होता है। तो यहाँ पे हमको थ्री ही लिखना है, ज़ीरो वन टू थ्री। हाँ, अब मैं इसको रन करता हूँ। देखिए यहाँ पे हमारे पास वन टू थ्री आ चुका है। ये हो गया हमारा स्लाइसिंग। तो टपल फंक्शन भी बिल्कुल लिस्ट फंक्शन की तरह ही है। इसमें पहला आता है लेंथ टपल। तो लेंथ टपल हमको क्या बताता है कि जो हमने जो टपल क्रिएट किया उसका लेंथ कितना, उसमें कितने एलिमेंट्स हैं। और दूसरा बता दूसरा है हमारे पास मैक्स टपल। मैक्स टपल हमको बताता है जो हमने टपल क्रिएट किया है उसमें सबसे बड़ा जो एलिमेंट है वो कौन सा है। मिनिमम टपल हमको बता देता है कि जो हमने टपल क्रिएट किया है उसमें सबसे छोटा एलिमेंट हमने कौन सा डाला है। और टपल सीक्वेंस, अगर हमारे पास कोई लिस्ट है और हम उसको जो है सीधा टपल में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हम टपल सीक्वेंस की मदद से उस पूरे लिस्ट को जो है टपल में कन्वर्ट कर सकते हैं। और सम टपल, इसमें हम जितने भी टपल्स में एलिमेंट है उन सबको हम ऐड करना चाहते हैं तो हम सम टपल से ऐड कर सकते हैं। तो अब हम आ चुके हैं अपने आइडल पे। अब हम यहाँ पे जितने भी हमारे पास फंक्शंस थे उनको जो यहाँ पे वर्क करके देखेंगे। तो मैं पहले एक जो है टपल क्रिएट कर लेता हूँ, one two three five seven eight nine. अब हमको यहाँ पे पता ही नहीं कि हमने इसमें कितने जो एलिमेंट्स डाले हैं, तो मैं सिंपल यहाँ पे लेन और यहाँ पे ई फंक्शन जो हमने क्रिएट किया इंटर कर दूंगा। तो यहाँ पे हमारे पास सिक्स एलिमेंट्स इस टपल में थे, ये हमको पता चल गया। कैसे, one two three four five six. देखिए ये लेन की मदद से, लेन फंक्शन की मदद से हम ये आसानी से पता लगा सकते हैं। अब हमको यहाँ पे पता लगाना है कि हमने जो जो हमने जो यहाँ पे टपल बनाया है इसमें सबसे बड़ा एलिमेंट हमने कौन सा डाला था। तो मैं यहाँ पे सिंपल डाल दूंगा मैक्स और यहाँ पे ई, और यहाँ पे हमको मिल गया नाइन। ये जो टपल हमने बनाया था इसमें सबसे बड़ा एलिमेंट हमने नाइन डाला था।
अब बात आता है कि अब हमको पता लगाना है कि इसमें सबसे छोटा एलिमेंट हमने क्या डाला था। तो यहाँ पे ए इंटर कर दिया तो वन। तो यहाँ पे हमने सबसे छोटा एलिमेंट जो डाला था वो था वन। तो इसके बाद आता है सम फ़ंक्शन। तो सम फ़ंक्शन मतलब इन सबको ऐड करना चाहते हैं कि हमने जो टपल में जितने भी एलिमेंट डाले हैं उन सबको ऐड करना है। तो अगर हम ऐड कर दें तो इन सबको ऐड करने के बाद आएगा 27। इसके बाद हमारा एक था टपल सीक्वेंस। उसके लिए पहले हमको एक लिस्ट क्रिएट कर, उसका काम होता है किसी भी लिस्ट को जो है सिंपल टपल में कन्वर्ट कर देता है। तो अब देखिए हमारे पास एक क्या है ये, आ, हमारे पास यहाँ पे एक लिस्ट है। अब हम इसको जो है कन्वर्ट करना चाहते हैं किसमें, टपल में। तो हम सिंपल यहाँ पे लिख देंगे टपल और ब्रैकेट, ब्रैकेट में एल जो हमने इसका नाम दिया है और इंटर कर दिया। देखिए हमको हमारा जो लिस्ट था वो पूरी तरीके से टप्पल में कन्वर्ट हो चुका है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it.